नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नमरता शर्मा उत्रप्रदेश के आगरा की बात करते हैं यहां पर ऐसे 12 गाउं है जिनमें लोगों में पुलिस का खौफ है पुलिस का खौफ किसलिए है क्योंकि पुलिस रोज रात को 1-3 बज़े तक दबिश देती है और कुछ लोगों को पकड़ने की फिराक में पूरे गाउं की जो नींद है वो खराब होती है और लोगों में ये डर है कि पुलिस कब किसके घर में आकर दबिश दे दे दरसल पूरा मामला 31 दिसंबर 2020 की रात का है क्या हुआ था कि एक पवन नाम का शक्स था वो अपने ट्रैक्टर में बालू भर कर गाउं से गुजर रहा था कि तभी अचानक से कुछ सिपाही वहाँ पर आए और उन्होंने उस ट्रक को रोकने की कोशिश की आनन फानन में पवन ने उस ट्रक को भगा लिया दोडा लिया और आगे जाके वो ट्रक पलट गया और इस हाथसे में पवन की मौत हो गए लहाजा जो गाउं के लोग थे उन्होंने पुलिस वालों पर गंभीर आरोप लगाए उन्होंने जिस पूरे थाने के अंतरगत ये पूरा मामला था वो थाना है ताजगंज तो उस थाने को बाकाईदा फूगने की कोशिश की गई उसमें आग लगाने की कोशिश की गई और इसी में पुलिस ने 500 ऐसे नौजवानों को नामजद किया था जिनके खिलाफ अब सफ्त कारवाई के आदेश जारी किये गए हैं और इसी के तहट पुलिस उन्हें पकड़ने की फिराक में है लगातार एक हफते से पुलिस दबिश देने की कोशिश कर रही है रोज रात को एक से तीन चार बज़े तक पुलिस पेट्रोलिंग के लिए निकलती है चुपे हुए है लेकिन इन 500 लोगों को पकड़ने के लिए इन 12 गाउं के लोगों की नीद खराब होती है और इनमें डर है क्योंकि पुलिस अब जल से जल उन लोगों को पकड़ना चाहती है इसलिए कोई भी कोता ही नहीं बरत रही है और किसी के भी घर पर जाकर वहाँ पर कभी भी पुलिस दबिश दे रही है यही वज़ा है कि लोगों के मन में एक डर का माहल है बता दें आपको धानपुरा, तोरा, करबना, बुढ़ाना, सहित, बारा ऐसे गाउं है जिनमें पुलिस को लेकर खौफ देखा जा रहा है और यह पूरा मामला 31 दिसंबर का बताय जा रहा है जिसमें पुलिस लगातार गिरफतारियां कर रही है तो इन लोगों पर ये आरोप है कि इन्होंने शांती भंग करने का पूरी कोशिश की है इसके अलावा इन लोगों ने आगजनी की है, पुलिस शौकी को फूख दिया है और ऐसे में अगर किसी की जान चली जाती तो एक बड़ा हाथसा भी हो सकता था ये सब आरोप इन लोगों पर लगाए गए हैं और इसी के तहट पुलिस इन सब को पकड़ने की फिराक में है बेरहाल पुलिस को लेकर आगरा के इन 12 गाउं में जिस तरीके से भारी खौफ है उसको लेकर और इस पूरी खबर को लेकर आपकी राय कमेंट करके हमें जरूर बताएं